प्रश्न संख्या 22 को देखें। एक परिवार में एक विवाहित युगल है। विवाहित युगल के दो पुत्र और एक पुत्री हैं। परिवार के सदस्यों का औसत वजन 30 किलोग्राम है और पुरुष सदस्यों का औसत वजन 28 किलोग्राम है। यदि मां का वजन 46 किलोग्राम है तो पुत्री का वजन क्या है? ठीक है, परिवार में कुल कितने सदस्य हो गए? एक विवाहित युगल मतलब दो सदस्य प्लस दो पुत्री, दो पुत्र और एक पुत्री, तो पांच सदस्य। और परिवार के सदस्यों के औसत वजन 30 किलोग्राम दे रखा है, इसलिए परिवार के सदस्यों का कुल वजन 150 किलोग्राम हो जाएगा। ठीक है, अब प्रश्न में यह दिया गया है कि पुरुष सदस्यों का औसत वजन 28 किलोग्राम है, तो परिवार में तीन पुरुष सदस्य हैं, तो पुरुष सदस्यों का कुल वजन कितना हो जाएगा? 28 गुना तीन, जो कि चौरासी किलोग्राम हो जाएगा। तो महिला सदस्यों का कुल वजन क्या हो जाएगा? 150 माइनस चौरासी, छियासठ किलोग्राम। और माँ का वजन दे रखा है छियालीस किलोग्राम और महिला सदस्यों का कुल वजन छियासठ किलोग्राम है, तो पुत्री का वजन छियासठ माइनस छियालीस, जो कि 20 किलोग्राम हो जाएगा। इसलिए ऑप्शन ए हमारा उत्तर हो जाएगा।